आप सभी के बीच आकर आज एक अलग ही खुशी मैसूस कर रहा हूँ शायद ऐसी खुशी बहुत रहर हो के जनौते हैं जब तन मन खुश्यों से भर गया और व्यक्ति के जीवन में कई बार ऐसी गटना गरती है कि वो बेसबरी हावी हो जाती है इस बार मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है इतनी बेसबरी मैं शाउथ आफ्रीका में था फिर ग्रीस का कारकम था तो वहां चला गया लेकिन मेरा मन पूरी तरह आपके साथ ही लगा हुआ था लेकिन कभी के भी लगता है कि मैं आप लोगों कर सार अन्याय कर देता हूं बेसबरी मेरी और मुसीबत आपकी इ आपको दिक्कत ही होगी लेकिन मैं भारत में आते ही जल्द से जल्द आपके दर्शन करना चाहता था आप सबको सेल्यूट करना चाहता था आपके परिसम को सेल्यूट आपके धैरिय को, सेल्यूट आपकी लगन को, सेल्यूट आपकी जीवर्ता को, सेल्यूट आपके जदिवे को, आप देश को जिस उंचाई पर लेकर गए हैं, ये कोई साधारन सफलता नहीं है, ये अनन्त अंतरिक्ष में भारत के बैज्यानिक सामर्थ का संखनाद है, इंडिया, इंडिया इस अन्द मून, वी हाव अवर नेशनल प्राइड प्लेट अन्द मून, हम वहाँ पहुंचे जहां कोई नहीं पहुंचा था, हमने वो किया, जो पहले कभी किसी ने नहीं किया था, ये आज का भारत है, निर्भिक भारत, जुजारू भारत, ये वो भारत है, जो नया सोचता है, नए तरीके से सोचता है, जो डार्क जोन में जाकर भी, दुनिया में रोशनी की किरन फैला देता है, 21 सदी में, यही भारत, दुनिया की बड़ी बड़ी समस्याओं का समाधान करेगा, मेरी आखों के सामने 23 अगस का वो दिन, वो एक एक सेकंड बार बार घुम रहा है, जब टचडाउन कन्फरम हुआ, तो जिस तरह यहाँ इसरो सेंटर में, फुरे देश में, लोग उचल पड़े, वो द्रश्य कौन भूल सकता है, कुछ मरतियां अमर हो जाती है, वो पल अ प्रेरणा दाइक्षणों में से एक है, हर भारतिये को लग रहा था, कि विजयें उसकी अपनी है, खुद महसूस करता था, हर भारतिये को लग रहा था, कि जैसे वो खुद एक बड़े एक्जाम में पास हो गया है, आज भी बढ़ाईयां दी जा रही है, संदे से दी जा रहे हैं, और यह सब मुमकिन बनाया है, आप सब ने, आप ने, देश के मेरे वेग्यानिकों ने, यह मुमकिन बनाया है, मैं आप सब का, जितना गुनगान करूं, वो कम है, मैं आपके जितनी सराना करूं, वो कम है,